दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे 5 biggest dams of इंडिया के बारे में फिफ्ट नमर पर हम बात करेंगे सरदार सरोवल डैम की ये डैम गुजरात में नर्मदर रिवर के उपर situated है इस डैम की length है 1.21 km और height है 140 मिटर इसकी water storage capacity है 5.99 billion cubic meters ये डैम गुजरात का सबसे बड़ा reservoir होने के साथ साथ मध्यापरदेश, राजिस्थान और महराष्टर को भी water provide करता है फूर्थ नमर पर हम बात करेंगे नागार जुना सागल डैम की दोस्तो ये डैम आंदरपरदेश के पलनाडू डिस्टिक्ट और तेलंगाना के नलगोंडा डिस्टिक्ट के बीच में situated है जो कि इंडिया की 3rd longest river Krishna river के उपर मौजूद है इस डैम की length है 1.55 km और height है 124 मिटर इस डैम की water storage capacity है 11.4 billion cubic meters थर्ड नंबर पर हम बात करेंगे हीरा कुट डैम की जो की world का longest अर्थन डैम है दोस्तो ये डैम उडिसा में महानदी river के उपर situated है इस डैम की total length है 25.8 km जिसमें की डैम की main length है 4.8 km और height है 61 meters और इस डैम की water storage capacity है 1.44 billion cubic meters सेकिंड नंबर पर हम बात करेंगे भाकरान अंगल डैम की ये डैम हिमाचल प्रदेश में पंजाब के border पर बिलासपूर डिस्ट्रिक में 17 रिवर के उपर मौजूद है इस डैम की length है 5.20 meters और height है 226 meters और इसकी water storage capacity है 9.34 billion cubic meters चलिए फर्स नंबर पर हम बात करेंगे टीरी डैम की जो कि इंडिया का highest डैम है दोस्तो ये डैम उतराखंड के गड़वाल रिजन के टीरी डिस्ट्रिक में भागी रती रिवर के उपर situated है इस डैम की length है 5.70 meters और height है 260 meters और इसकी water storage capacity है 3.54 billion cubic meters तो दोस्तो इस वीडियो के लिए सिर्फ इतन ही और next वीडियो आपको किस topic पर चाहिए हमें comment section में comment करके जरूर बताईएगा